Hey guys, tower of God की इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो लास्ट वीडियो अभी तक हमने देखा कि कैसे डैनियल और उसके टीममेट्स ने haquin के उस रूम को अनलॉक कर दिया जिसके अंदर haquin बैठा हुआ है। और अब स्टोरी में आगे haquin डैनियल को देख के कहता है कि तुमने यहाँ आने में इतना समय क्यों लगा दिया, तुम्हारे वजह से मैं इतना बोर हो गया था कि बस सोने ही वाला था। वहीं डैनियल आगे बढ़ के उसे कहता है कि haquin जल्दी करो, यहाँ से बाहर चलो, हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, हमें काम शुरू करना है। लेकिन haquin की नज़र र्यून पे पड़ती है, जिसे देखकर उसे पूछता है तो ये एक गाइड है। हंसते हुए और काफ़ी सरकास्टिक वे में haquin कहता है तो तुम अपने साथ गंदे खून वाली इस प्रजाति को भी लेकर आए हो जो कि काफ़ी डिस्कस्टिंग होते हैं, लेकिन फिर भी मैं इसके बारे में कंप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि काफ़ी यूज़फुल भी होते हैं। र्यून कुछ कहने वाली थी, उससे पहले ही र्यून खुश करके अपने मुंह पर उंगली रख के र्यून को चुप होने के लिए कहता है और कहता है अगर तुम कुछ जानते भी हो तो भी अपने मुंह से महाराजा धीराज का नाम मत लेना। और इसी के साथ वो अपने चेयर से उठ जाता है और ये कहते हुए आगे बढ़ता है कि मेरा ही नाम haquin है और मैं ही हूँ जो उनकी वापस गद्दी पे बैठने वाला हूँ और फक की मदद से मैं ही टावर पे अपना कंट्रोल करूँगा और बहुत ही जल्दी तुम सभी को पता लग जाएगा कि कितना महान हूँ मैं। लेकिन र्यून अपने मन में सोच रही होती है कितना छोटा है ये दिखने में। वही सीन शिफ्ट होके अब फोकस करता है बोरो और उसके टीममेट्स पे जो कि थर्टी सेवन फ्लोर के किसी एरिया में थे, जहाँ बोरो ने बता रहा होता है कि हम कल तक स्टेशन पहुँच जाएंगे क्योंकि हम रोड के बहुत ही पास है। वहीं वो ये भी बताता है कि उसका दोस्त या उसका एलाई अका विलियम्स भी अभी तक एक फेकर नाम के आदमी से मिल चुका होगा, यूराहा का साथी जो कि अब इनके टीम में इनके साथ मिलकर काम कर रहा है। कहता है कि सुन के बहुत ही अच्छा लगा कि हम पहुंचने वाले हैं क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा गर्मी है। वहीं बोरो के दूसरे टीममेट्स अभी भी स्वॉर्ड्समैन के साथ सही से एडजस्ट नहीं कर पाए थे और वो अभी भी आपस में थोड़ा बहुत लड़ते झड़ते रहते थे। और यहाँ भी पता चलता है कि वो यूराहा से बिछड़ने के बाद बेहोश हो गया था और उनके एक साथी जो कि घायल थी उसने उसे अपनी हेल्थ ट्रेन की टिकट दे दी और इसीलिए वो इनके साथ ट्रैवल कर रहा है ताकि वो यूराहा को ढूंढ सके। और इसीलिए अभी भी इन लोगों को इसके ऊपर पूरा भरोसा नहीं है। और ये भी खुद कहता है कि मुझे बिल्कुल भी ये चीज़ पसंद नहीं कि यूरा उन डेंजरस लोगों के साथ ट्रेन पर ट्रैवल कर रही है और अगर उसने मुझे ऐसा कहा कि मुझे तुम लोगों को भी धोखा देना चाहिए तो मैं ऐसा ज़रूर करूँगा। लेकिन वो टॉपिक चेंज करके बोरो से पूछता है तो जो स्टोरी तुम हमें सुना रहे थे तो क्या वो सच है? क्या वो ईविल बीइंग सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है जिसे वो लोग जगाने की कोशिश कर रहे हैं? यह सुनकर बोरो कहता है हाँ। जिस पर पीछे से बोरो का चेहरा उससे पूछता है तो क्या वापस से haquin के बारे में बात कर रहे हो, उसने ऐसा क्या किया जो आप उसको अभी भी इस तरीके से सोचते हो? जहाँ बोरो के माथे पर हम शिकन देखते हैं और वो कहता है कि haquin बुराई की परिकाष्ठा है, वो इतना ज़्यादा डार्क है जो सभी अच्छाइयों को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। और हम उसे पहली बार हेल ट्रेन पे मिले थे बहुत ही टाइम पहले। और इसी के साथ एक फ्लैशबैक स्टार्ट होता है ट्रेन सिटी का, जहाँ हम देखते हैं 600 साल पहले डैनियल बोरो अका विलियम्स अपने पहले टेस्ट को क्लियर करते हैं। यहाँ पे डैनियल कह रहा होता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया तुम ही लोगों को बार बार ये देखते हुए कि हर टेस्ट क्या सिर्फ तुम ही लोग बच पाते हो मेरे साथ। और वो विलियम से पूछता है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि जितनी बार मैं तुम्हें देखता हूँ तो उतनी बार पहले से ज़्यादा बड़े लगते हो।
और डैनियल बोरो को देख के कहता है कि सबसे ज़्यादा अनोइंग तो तुम हो, तुम्हारा चेहरा हर बार देख के मुझे बहुत ही बुरा लगता है। वहीं सामने से कोई चलता हुआ आता है और इन्हें कहता है कि लगता है तुम गाइस बहुत ही ज़्यादा खुश हो वापस से मिलकर, और चाहे कुछ भी कहो लेकिन ट्रेन में तुम्हारे साथ जाना ही सबसे ज़्यादा बेस्ट है। और ये और कोई नहीं बल्कि साची फेकर होता है। साची हंसते हुए ये भी कहता है कि बोरो और डैनियल तुम दोनों कभी नहीं बदलने वाले। जिस बात का फ़ायदा उठाकर बोरो कहता है कि हाँ मैं भी यही सोच रहा था कि कैसे डैनियल कभी भी लंबा नहीं होता। यह सुनकर डैनियल की घिघी बच जाती है और गुस्से में कहता है कि मैं इस बास्टर्ड को यही मार दूंगा। और तभी पीछे से किसी और की आवाज़ सुनाई देती है जो कह रही होती है कि तुम दोनों जब भी मिलते हो तो आपस में लड़ते क्यों हो। और यहाँ हम इनके आखिरी टीममेट रोहिन को देख पाते हैं जो कि एक लाइट बियरर होती है, और वो हंसते इनसे पूछती है कि दोस्तों बहुत समय हो गया तुमसे मिले हुए। इसी के साथ प्रेजेंट में बोरो अपनी स्टोरी कंटिन्यू करते हुए बताता है कि हम लोग कोइंसिडेंस से गलती से हेल ट्रेन पे मिले थे और उसके बाद हम सभी दोस्त बन गए। सबसे पहले मैं, साची और डैनियल मिले थे और उसके बाद विलियम और रोहिन ने हम लोग को ज्वाइन किया और उसके बाद हमने बहुत बार हेल ट्रेन पर सवारी की एक साथ। हम लोग एक दूसरे के काफ़ी ज़्यादा क्लोज थे और ख़ासकर डैनियल, क्योंकि उसका रोहन के ऊपर एक क्रश था, लेकिन वो कभी इस चीज़ को बताता नहीं था क्योंकि बहुत ज़्यादा शर्मीला था, लेकिन सभी ये बात जानते थे। शुरू शुरू में तो हेल ट्रेन पे जब हमने अपनी जर्नी चालू की तो हम सभी के अलग अलग गोल थे, लेकिन टाइम के साथ हमें ये पता लगा और ये समझ में आया कि हम ट्रेन पे इसलिए जाते हैं ताकि हम एक दूसरे से मिल सकें। और इस बार ये लोग डिसाइड करते हैं कि हेल ट्रेन को ज़रूर जीतेंगे। और तभी पीछे से एक कैरेक्टर उनके पीछे आकर उन पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन डैन उसे एक लात मार के दूर गिरा देता है और उसे बाद में उसके कॉलर से पकड़ के कहता है कि तुम्हारे पहला टाइम है और तुम्हारे जैसे कमज़ोर लोगों को टिकट कभी नहीं मिलेगी, इसलिए कहीं और जाके अपनी हार मनाओ। लेकिन रोहिन डैनियल से कहती है तुम कुछ ज़्यादा ही खड़ूस तरीके से बात नहीं कर रहे, तुम्हें इतना ज़्यादा बुरा व्यवहार भी इसके साथ नहीं करना चाहिए क्योंकि वो कमज़ोर है, हमें सभी साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए चाहे वो कोई भी हो। लेकिन डैनियल को ये बात समझ नहीं आती। रोहिन से कहती है कि हमें आसपास के लोगों का भी ध्यान रखना होगा अगर हम जीतना चाहते हैं हेल ट्रेन की ट्रिप पर। रोहिन उस रेगुलर को उठाती है और उससे कहती है कि लगता है तुम्हारे यहाँ कोई भी दोस्त नहीं है, हम तुम्हें टिकट तो नहीं दे सकते लेकिन हम तुम्हें बोर्डिंग पास दे सकते हैं अगर तुम जाना चाहो। रोते हुए वो रेगुलर रोहिन को देखते हुए कहता है ये तो देवी है देवी। ये सुनकर डैनियल और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, जिस पर वो रेगुलर उससे और भी ज़्यादा हेल्प मांगता है, ये कहते हैं कि देवी मेरी मदद कीजिए। और ऐसे ही लड़ते झगड़ते हंसते मुस्कुराते ये लोग अपनी जर्नी की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं। वहीं प्रेजेंट में बोरो का मुंह और भी ज़्यादा बुरा बन जाता है और अपने दोस्तों को बताता है कि हमें लग रहा था कि हम ट्रेन पर एक एडवेंचर के लिए जा रहे हैं जिसमें हम अपनी ज़िंदगी एक दूसरे पर दाव पर लगाते हैं और मज़े करते हैं, लेकिन रियलिटी में इस बार कुछ और ही होने वाला था। और इन सभी को हम हेल ट्रेन की टिकट का यूज़ करके ट्रेन के अंदर जाते हुए देखते हैं। और यहाँ पर हम haquin को देख पाते हैं, जिसे देखकर रोन और ये सभी लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि इतना सफ़ेद दिखने वाला आदमी कौन है। बोरो अपनी स्टोरी कंटिन्यू करते बताता है कि जैसे ही haquin ने इन लोगों को देखा, उसने एक स्माइल के साथ इनको कहा कि तुम लोग देखने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगते हो, इसलिए मैं तुम्हें एक मौका देता हूँ कि तुम मेरे चेले चपाटे बन जाओ। ये सुनकर डैनियल चिढ़ जाता है और उससे कहता है क्या तुम मजाक कर रहे हो और तुम हो कौन? लेकिन वो उसे कहता है कि मैं अपना असली नाम तुम्हें नहीं बता सकता, लेकिन तुम मुझे haquin कह के बुला सकते हो। वहीं रोन इससे चिल्लाते हुए कहती है कि तुम्हें नहीं लगता तुम हमारे साथ बहुत ही बुरा व्यवहार कर रहे हो, और कैसे तुम लोगों से जस्ट कह सकते हो कि तुम मेरे चेले चपाटे बन जाओ और मेरे लिए काम करो। तुम क्या टेन फैमिली से बिलोंग करते हो जो तुम हम जैसे लोगों को काफ़ी नीची नज़रों से देखते हो और उनके साथ ऐसा बिहेव करते हो। पीछे से डैनियल रोहन को रोकने की भी कोशिश करता है, लेकिन रोहन गुस्से में उसे कहती है मुझे माफ़ करना, लेकिन जैसे तुम्हारा घमंडी एटीट्यूड है इसके साथ तुम ट्रेन में बहुत ज़्यादा देर टिक नहीं पाओगे और तुम बहुत जल्दी मरने वाले हो। मैंने तुम्हारे जैसे पहले ही बहुत देखे हैं। ये सुनकर haquin एक बहुत ही क्रीपी सी स्माइल देता है और कहता है तुम बहुत ज़्यादा बोलती हो, लेकिन मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ कि मैं टेन फैमिली से नहीं आया, बल्कि मैं उससे भी ऊंची जगह से आया हूँ और मैं जल्दी ही फक का स्लेयर बनने वाला हूँ। और इस ट्रेन पे आने का मेरा सिर्फ एक ही मोटिव है, ताकि मैं अपनी पोजीशन को वापस पा सकूँ। इसके आगे बोरो बताता है कि उसने अपने आप को एक स्लेयर नॉमिनी करके हमें इंट्रोड्यूस कराया था और जैसे जैसे टाइम बीता वैसे वैसे ट्रेन पे रहने वाले सारे रेगुलर एक एक करके उसी के आदमी बन गए। उसके एटीट्यूड में कुछ ऐसा जादू था कि सारे लोग उसके अंदर ही काम करना चाहते थे। जितना ही वो डेंजरस था उतना ही ज़्यादा अट्रैक्टिव था बाकी रेगुलर के लिए। उसने सभी से प्रोमिस किया था कि टाइम के साथ वो उन्हें वो सब चीज़ें दिलवाएगा जो वो चाहते हैं, और धीरे धीरे करके हमारे ग्रुप को भी सर्वाइव करने के लिए उसी के अंदर काम करना शुरू करना पड़ा ताकि हम ट्रेन पर अपने एडवेंचर को ख़त्म कर सकें। और इसके अलावा वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। और जब धीरे धीरे हमें लगा कि सभी उसी की तरफ हो गए, तभी एक दिन डैनियल ने देखा कि रोहन ने किसी का मर्डर कर दिया है। रोहन की आंखों में खौफ था और जब डैनियल उससे पूछा कि उसने अपने ही साथी का मर्डर क्यों किया, तो उसने कहा कि इसकी वजह haquin है, उसने उसके पास कोई भी चॉइस नहीं छोड़ी थी ऐसा किए बिना। और रोहन डैनियल को यहाँ पे ये भी कहती है कि वो इसके बारे में किसी को भी कुछ ना बताए, वरना सभी लोग मुझसे हेट करने लगेंगे। रोहन उस समय काफ़ी ज़्यादा डरी और खौफ में थी, साथ ही वो बहुत सारी चीज़ें बड़बड़ा रही थी। लेकिन डैनियल ने कहा कि ठीक है, मैं तुम्हारे इसके बारे में किसी को भी कुछ नहीं बताऊंगा, मैं तुम्हारे लिए कोई भी झूठ बोल सकता हूँ, कुछ भी, सिर्फ तुम्हारे लिए। वहीं रोहन डैनियल को ये बताना चाहती थी कि haquin अपनी पोजीशन का यूज़ कर रहा है एज अ लीडर, ताकि वो एक दूसरे को मारने के लिए उकसा सके, ताकि वो अपनी पावर को वापस गेन कर सके। लेकिन डैन उस समय ये चीज़ उतने अच्छे से नहीं समझ सका। प्रेजेंट में बोरो अपनी स्टोरी को ख़त्म करने वाला होता है। हम उसके चेहरे पे वो सारी दुख देख पाते हैं जो उसने अभी तक बताई थी। वो कहता है कि मैं आज भी नहीं भूल सकता जो बुरी चीज़ें haquin ने उस दिन ट्रेन पे की थी, और उसके बाद जितने सारे इवेंट्स हुए थे वो काफ़ी ज़्यादा खौफनाक थे। और इसके बाद ही हमको रियलाइज़ हुआ कि हेल ट्रेन को हेल ये ट्रेन नहीं बनाती बल्कि मॉन्स्टर बनाता है। वहीं प्रेजेंट में haquin को देखते हैं जो कि Rachel की टीम की तरफ देख रहा होता है और सोच रहा होता है कि शायद इनके अंदर मुझ पर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है क्योंकि मैं एक बच्चे की जैसा दिखता हूँ। और इसीलिए वो एंजल से पूछता है कि मेरी तरफ देखो, क्या तुम्हें सच में एक बहुत ही कमज़ोर बच्चा दिखता हूँ? क्या तुम्हें मेरे अंदर महानता नहीं दिखती? जिस पर मैड डॉग haquin से कहता है कि सर haquin, मैं यामा का लॉयल कुत्ता हूँ, मेरा नाम ब्लूसर आइलेट है और मैं आपके अंदर की महानता को महसूस कर सकता हूँ। इसे देखकर haquin से पूछता है, अच्छा तो तुम यामा के कुत्ते हो, स्लेयर बेलोड यामा के। जिसे सुनकर मैड डॉग हाँ में सही लाता है और कहता है कि आप मेरा भरपूर यूज़ कीजिए सर। आगे haquin कहता है कि जब टाइम आएगा तो मैं यामा को इसके लिए ज़रूर धन्यवाद करूँगा। और डैनियल से कहता है कि तुमने बहुत ही इंटरेस्टिंग ग्रुप जमा किया है डैनियल, लेकिन तुम्हारे जैसे रेगुलर का ऐसा बिहेवियर मुझे लगा नहीं था कि तुम ऐसा कुछ फुलिश काम भी करने वाले हो। आखिर इस स्टोरी में ऐसा खास क्या है कि तुम उसकी ज़िंदगी के लिए इस हद तक जा सकते हो? लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है, एक बार मैंने अब अगर अपनी पावर गेन कर ली तो मैं उस लड़की को एक बार ज़िंदा ज़रूर कर दूंगा, जैसा कि मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था। इसी के साथ Rachel के दूसरे टीममेट्स अपने आप को haquin से इंट्रोड्यूस कराते हैं, जहाँ सबसे पहले Rachel अपने बारे में और यूरा हा के बारे में बताती है और कहती है कि हम आपकी मदद करने के लिए आए हैं। जिसे सुनकर haquin थोड़ा सा शौक हो जाता है और कहता है तुम मेरी मदद कैसे कर सकती हो? जिसे सुनकर Rachel उसे अपना फ़ोन दिखाती है और कहती है इस डिवाइस के अंदर एक बहुत ही खास चीज़ है जो आपको बहुत ही तरीके से हेल्प कर सकती है। इसके अंदर एक एआई है जिसका नाम एमली है। वो बहुत सारे लोग की इन्फॉर्मेशन एक साथ गैदर कर सकती है और उन लोगों तक बहुत ही सारी इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकती है। और इसी का यूज़ करके हम यूरा के लिए एक शो करेंगे जिसमें हम बहुत सारे रेगुलर को एमली का यूज़ करके उन लोगों को वहाँ बुलाएंगे जो कि आपका शिकार बनने वाले हैं सर haquin. haquin ये सारी चीज़ सुन के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है कि छोटे डिवाइस से तुम इतना सारा कुछ कर सकती हो, बहुत ही अमेजिंग चीज़ है ये। जिसे सुनकर Rachel उसे थैंक्स कहती है। लेकिन तभी haquin के पेट से गुड़गुड़ की आवाज़ आने लगती है और वह कहता है ठीक है, मैंने तुम सभी के नाम के बारे में जान लिया, चलो अब चलते हैं क्योंकि मुझे भूख बहुत ज़्यादा तेज़ लग रही है और मुझे कुछ सोल्स खानी है। इसी के साथ TowerOfGod की इस एक्सप्लेनेशन वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आने वाले वीडियोस में हम देखेंगे कि haquin आखिर कौन सी सोल खाने की बात कर रहा है और वो आत्माओं को भला खा के कैसे अपना पेट भर सकता है। इसी के अलावा haquin की रियल पावर क्या है और वो इन सबसे क्या छुपा रहा है और वो रोइन को जिंदा क्यों करना चाहता है और डैनियल ने इसके साथ ये प्रॉमिस कब किया था। वहीं बैम क्या करने वाला है क्योंकि उसका मास्टर भी उसे अब हेल ट्रेन पे जाने से मना कर रहा है। तो आने वाले वीडियोस के लिए आप चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमें कमेंट करके बता सकते हैं आपको और कौन से वीडियोस चाहिए।